नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel RD education hub में। प्यारे दोस्तों, रीट भर्ती से जुड़ी छोटी या बड़ी अपडेट आपके लिए सबसे पहले लेकर के आते हैं और इसी क्रम में एक बड़ी खबर लेकर के आया हूँ। रीट भर्ती से जुड़ी बड़ी खबर है और ये खबर जी न्यूज़ जो कि नेशनल चैनल है उसने छापी है, इसलिए बहुत बड़ी न्यूज़ है। जी न्यूज़ की तरफ से ये न्यूज़ यहाँ पर निकाली गई है। राजस्थान में एनसीटीई के सर्कुलर से तीन लाख से ज़्यादा परेशान, विरोध शुरू। जी हाँ दोस्तों, तीन लाख से ज़्यादा स्टूडेंट यहाँ पर परेशान हैं और विरोध शुरू कर दिया गया है। राजस्थान में एनसीईटी के सर्कुलर से तीन लाख से ज़्यादा अभ्यर्थी परेशान हैं और उन्होंने यहाँ पर विरोध चालू कर दिया है। ये कुछ एक स्टूडेंट हैं जिन्होंने यहाँ पर विरोध चालू किया है और इनका विरोध है रीट लेवल प्रथम में लेवल फर्स्ट में बीएड धारियों को बाहर करवाना चाहते हैं। ये आपको मैं पूरी जानकारी यहाँ पर पढ़ के सुनाऊंगा, लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप इस चैनल को Subscribe ज़रूर कर लें, वीडियो पसंद आए तो Like कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दें। Youtube चैनल की तरफ से मैं आपको कहना चाहूँगा, हम किसी के पक्ष और विपक्ष में बिल्कुल नहीं है। हमारा काम सिर्फ आप तक न्यूज़ पहुँचाना है, इसलिए आप गलत धारणा बिल्कुल ना रखें। हमारा काम आप तक न्यूज़ पहुंचाना है। हम उतने ही हितैषी बीएड वालों के हैं जितने बीएसटीसी वालों के भी हैं। एनसीईटी के सर्कुलर के चलते अब प्रदेश में शिक्षा विभाग लेवल फर्स्ट में बीएड धारियों को भी शामिल करने का विचार कर रही है, जिसका विरोध पूरे प्रदेश में तेज होने लगा है। बड़ी खबर यहाँ पर निकल के सामने आ रही है। ललित कुमार संवाददाता हैं jaipur से, उन्होंने ये खबर दी है। राजस्थान में अशोक गहलोत सरकार की ओर से जल्दी इकतीस हज़ार पदों पर थर्ड ग्रेड शिक्षक की भर्ती की घोषणा कर दी गई है, लेकिन एनसीईटी की ओर से जारी एक सर्कुलर के चलते प्रदेश के करीब तीन लाख से ज़्यादा बेरोजगार परेशान हो रहे हैं। गौरतलब है कि लेवल फर्स्ट में बीएसटीसी और लेवल टू में बीएड धारी विद्यार्थी परीक्षा में बैठते हैं और इस किसी भी थर्ड ग्रेड भर्ती में करीब चालीस फीसदी से ज़्यादा पद बीएसटीसी के लिए होते हैं, ये भी यहाँ पर क्लियर है। लेकिन एनसीईटी के सर्कुलर के चलते अब प्रदेश में शिक्षा विभाग लेवल फर्स्ट में बीएड धारियों को भी शामिल करने का विचार कर रही है, जिसका विरोध पूरे प्रदेश में तेज होने लगा है। इसके बारे में हमने इस दिन में भी आपको एक न्यूज़ दी थी कल, और उसके अंतर्गत भी हमने बताया था कि ट्विटर पर किस प्रकार से यहाँ पर ट्रेंड चल रहा था। अब हम आपको बताना चाह रहे हैं कि ये जो आंदोलन है ये बीएसटीसी वालों द्वारा किया जा रहा है और इनके द्वारा बीएड धारियों को रीट भर्ती में लेवल फर्स्ट में शामिल करने का इनकी तरफ से विरोध किया जा रहा है, जिसकी खबर जी न्यूज़ यहाँ पर नेशनल जो चैनल है उसने भी छापी है, शामिल करने पर विचार कर रही है, जिसका विरोध पूरे प्रदेश में तेज होने लगा है। दोस्तों, ये वीडियो आप आपके अपने YouTube channel R D education hub पर देख रहे हैं। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ Like ज़रूर कर दें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी Subscribe जरूर कर लें। बीएसटीसी धारी sachin शर्मा का कहना है कि बीएसटीसी करने वालों के लिए सिर्फ एक ही मौका होता है, जबकि बीएड वालों के पास कई मौके होते हैं। ऐसे में शिक्षा विभाग को चाहिए कि लेवल फर्स्ट में सिर्फ बीएसटीसी करने वालों को ही शामिल किया जाए। अगर लेवल फर्स्ट में बीएड करने वालों को शामिल किया जाता है तो करीब तीन लाख से ज़्यादा बीएसटीसी धारियों का नौकरी लगने का सपना अधूरा रह जाता है। ये कहना है यहाँ पर बीएसटीसी धारी sachin शर्मा का। ऐसा कहना है कि उनके पास केवल एक ही मौका होता है और वो है रीट लेवल प्रथम में शामिल होना। अगर उसमें भी गवर्नमेंट बीएड धारियों को शामिल कर लेगी तो उनका सपना साकार नहीं हो पाएगा, ऐसा उनका कहना है। तो दोस्तों, हमने रीट से जुड़ी बड़ी अपडेट आप तक पहुंचा दी है। बीएसटीसी के अंतर्गत जो लेवल प्रथम है, जिसमें अभी तक केवल बीएसटीसी वाले ही अप्लाई करते थे राजस्थान के अंतर्गत, अब उसमें बीएड वालों को भी शामिल किया जा रहा है, जिसका विरोध यहाँ पर स्टूडेंटों ने चालू कर दिया है। अब देखना ये होगा कि गवर्नमेंट अर्थात सरकार की तरफ से इस पर क्या निर्णय आता है, सरकार अपनी क्या प्रतिक्रिया इस पर देती है, खासकर शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा इसके बारे में क्या कहते हैं, और जल्द ही हम उनसे कल प्रतिक्रिया लेने की कोशिश करेंगे और आपको सबसे पहले न्यूज़ पहुंचाने की कोशिश करेंगे। चाहे आप बीएसटीसी धारी हैं या बीएड धारी हैं, हम आप सभी के हितों की रक्षा करेंगे। इसलिए प्लीज़ आप हमारे चैनल पर ज़रूर बने रहें, रीट से जुड़ी छोटी या बड़ी अपडेट सबसे पहले प्राप्त करते रहें और जो भी अपडेट होगा छोटा या बड़ा आपको सबसे पहले पहुंचाते रहेंगे। परसों हमने ही आपको सबसे पहले अवगत कराया था, उसके बाद कल हमने आपको बताया कि किस प्रकार से सोशल मीडिया पर ट्रेंड चल रहा है और आज फिर से हमने आपको बताया है कि नेशनल मीडिया जो है, देश का जो मीडिया है, उसने भी यहाँ पर बीएसटीसी वालों की बात उठाई है। अब ये अलग बात है कि एनसीईटी का नियम है, उसके तर्ज पर बीएड वालों को शामिल किया जाता है या नहीं, इसके बारे में भविष्य में के गर्त में है कि क्या होगा। जैसी भी अपडेट होगी आपको सबसे पहले अपडेट कर देंगे। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। इसी प्रकार से जुड़े रहें हमारे यूट्यूब परिवार के साथ।